नमस्कार दोस्तो आज हमने मुंख्फली पक्कर यहां पे तयार हो गई है तो हमने ट्रेक्टर लगा कि इसको खुदाई करवाने की सोची थी लेकिन ट्रेक्टर में यह लगाने के बाद में इसका जो लाण है वो कफी ज़्यादा होने की वज़े से इसके दोनों टायर वहां पर घूम जा रहे हैं तो अभी हमने यहां पर ट्रेक्टर लगा था एक ही अलाई ली थी उसमें इसके दोनों टायर वहां पर घूम जा रहे हैं आगे से उट जा रहा है तो इसकी वज़े से हमको आज तो यहां पर रोकना पड़ा तो कल हम दुबारा से दूसरे ट्रेक्ट हो रही है तो दोस्तों कलूम दूसरा टेक्टरल लगाएंगे उसके बाद मैं आपको दूसरा वीडियो बना के बताऊंगा कि मुंख फिले की किसे होती है और फिर यहां पे बीगा की पर बीगा की कितनी ओस्ति यहां पर आई थी कि वो वीडियो मैं आपको एक दो दिन बाद में बना के दिखाऊंगा तो दोस्तों ये इस टाइप की फसल वहाँ पे होती है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक और कमेंड जरूर करें तता मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ये देखो उसके दोनों टायर वहाँ पे फिरी हो गए है आगे नहीं बढ़ पा रहा है तो इस वज़े से इसको रोकना पड़ेगा कल वापस इसी से ट्राइ तो नहीं हो पाएगा वो देखो दोनों टायर गुमने लग गए आगे से उड़ गया है अलंकि इसमें वेट भी बांदा हुआ है लेकिन कुछ तो इसके टायर पतले होते हैं कुछ ये गहरी ज़्यादा है इसकी वज़े से वो इसमें खीच नहीं पा रहा है तो कलम दुबारा से बड़ा बड़ा ट्रेक्टर लेके आएगे इसके टायर थोड़े चोड़े हो थोड़ा है वी हो आगे से भी तो उसको खीचने में इजी रहेगा इसको यहां खीचने में दिक्कत हो रही है फंस जा रहा है इस यहों नहीं पाएगा तो दोस्तों यह जो मुंग पुली हम लोग निकाल रहे हैं यह ट्रेक्टर के खॉदने के बाद में ऐसे इसके बोजे बणा बना के छोड़ देते हैं बाद में इसको एक जगे पर इक खटा कर लेंगे और फिर त्रेसर से निकाल लेंगे फिर इसमें कुछ मिट्टी में भी रह जाती है उसको निकालने का इक अलग जुगा डाता है नीचे चांड के निकल जाती है और मौन्ग पली उसके अपड़ को सैड में निकाल दिया जाता है तो इस तरह से स्थन में मौन्ग पली की खेती होती है अगर आपको वीडियो पसंदाए को लाइक और कमेंट जरू करें दोस्तों ढन्यवाद प्रुम्हास प्रूब अजया जर्षाभी लेश्काइब जले ले लेयर लेश्काइब ये जर्वालए खिस्ताइब चरते रसम नंट झाल झाल